नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Hospital Naukri पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं DDU Gorakhpur university से जुड़ी कुछ ज़रूरी जानकारी। दोस्तों Guru Shri Gorakshnath college of nursing BSc entrance exam का दोस्तों लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर दोस्तों हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। कौन कौन से क्वेश्चन आए थे दोस्तों लास्ट ईयर और उनके आंसर भी दोस्तों हम आपको बताएंगे हमारे आज के इस वीडियो में। फ्रेंड, अगर आप bsc nursing के लिए एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं और आपको नहीं पता है कि bsc nursing entrance exam में किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं और कौन से सब्जेक्ट से ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। वीडियो में हमारे साथ अंत तक ज़रूर बने रहिए क्योंकि ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं डिटेल में। साथ ही चैनल पर दोस्तों अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे कि हमारे आने वाले ऐसे ही और भी वीडियोस दोस्तों आपसे मिस ना हो। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम 100 ऐसे क्वेश्चन की बात कर रहे हैं जो ज़्यादातर bsc nursing entrance exams में पूछे ही जाते हैं। तो आपको थोड़ा पेशेंस दोस्तों रखना होगा सभी क्वेश्चन के बारे में अच्छे से समझने के लिए, क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहिए सभी क्वेश्चन के आंसर आप जानने के लिए। तो आइए दोस्तों, देर ना करते हुए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को और देखते हैं DDU का 2020 का क्वेश्चन पेपर। दोस्तों अगर हम हमारे पहले क्वेश्चन की बात करें तो हमारा पहला क्वेश्चन है, आणविक संरचना निर्धारित करने में कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से सभी। दूसरे क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका बंध कोण का मान अधिकतम है? दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए CHF2। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन CO2 के सम इलेक्ट्रॉनिक है? इसका सही आंसर है बी N2O। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो हाइड्रोजन बम आधारित है। इसका सही आंसर होगा दोस्तों नाभिकीय संलयन। CH4 के निर्माण में संकरित कक्षकों का प्रयोग होता है। इसका सही आंसर है दोस्तों सी sp3। निम्न दिए गए कार्ब ऋणायनों में से कौन सबसे ज़्यादा स्थायी है? दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन ए C2H5CH2। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो जब किसी असममित अणु की असममित एल्कीन पर योग होता है तो अणु का ऋणात्मक भाग उस कार्बन परमाणु पर जाता है जिससे जुड़े हुए हाइड्रोजन परमाणु की संख्या न्यूनतम होती है। यह है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी मार्कोनिकॉफ नियम। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो हमारा अगला क्वेश्चन है, एथिलीन ग्लाइकॉल का सर्वाधिक स्थायी संरूपी है। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन बी गौसे।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राइमन टीमैन अभिक्रिया देते हैं, इनमें से कौन राइमन टीमैन अभिक्रिया को देते हैं? तो दोस्तों हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी फिनॉल। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर एक अभिक्रिया आपको दे रखी है और आपसे पूछा गया है कि यह अभिक्रिया क्या कहलाती है। तो दोस्तों इस अभिक्रिया को आप अच्छे से देख लीजिए क्योंकि इसका सही आंसर है ऑप्शन डी क्लीमेंसन अभिक्रिया। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो एक कार्बनिक यौगिक ए आयोजनीकरण के पश्चात एक अणु एसीटोन तथा एक अणु फॉर्मेल्डिहाइड देता है, यौगिक ए क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी ब्यूटीन 1। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, यौगिक CH2CCH2 में कौन से संकरित कक्षक उपस्थित हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी sp एवं sp2। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो मेथनॉलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड द्वारा अपचयित किए जाने पर नाइट्रोजन देता है। इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों एजोबेंजीन। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित एल्डिहाइडों में से कौन सा एल्डिहाइड कैनिजारो अभिक्रिया नहीं देता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा एसीटैल्डिहाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर आप दोस्तों बात करें, हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन नाभिकीय स्नेही है? Which one is nucleophile? तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि उपयुक्त सभी। दोस्तों ये सभी नाभिकीय स्नेही हैं। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि रक्तचाप को नियंत्रित करती है? Which of the following gland controls the blood pressure? और इसका दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन सी एड्रिनल ग्रंथि। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो अगला क्वेश्चन है, इंटामोलॉजी यह विज्ञान है जिसमें अध्ययन किया जाता है। Entomology is the science that studies. दोस्तों एंटोमोलॉजी में क्या स्टडी किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन सी कीटों को यानी कि इंसेक्ट। हमारे अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो वो है, प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन कहाँ से आता है? तो दोस्तों ये आपने बचपन में पढ़ रखा है सभी ने। इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी जल से यानी कि वाटर। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन है। एस्कॉर्बिक एसिड दोस्तों कौन सा विटामिन है? तो इसका सही आंसर होगा Option C. इसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो वह तत्व जो सभी क्षार में उभयनिष्ठ होता है, यानी कि वो कौन सा तत्व होता है जो सभी क्षार में उभयनिष्ठ होता है? तो इसका दोस्तों राइट आंसर होगा सी, हाइड्रोजन। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत की नाभिकीय नीति निम्नलिखित में से किस पर आधारित नहीं है? India's nuclear policy is not based on which of the following. तो यहाँ पर दोस्तों जो सही आंसर होगा that is C, प्रसार, यानी कि प्रोलिफरेशन। इसके बाद हमारे अगले क्वेश्चन की दोस्तों हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शुष्क सेल के इलेक्ट्रोलाइट के रूप में उपयोग होता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए, अमोनिया क्लोराइड और जिंक क्लोराइड। दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक सघन माध्यम में रखी हुई वस्तु को जब विरल माध्यम से देखा जाता है तो वस्तु ऊपर खिसकी हुई प्रतीत होती है, ये विचलन किस वर्ण हेतु अधिकतम होता है? यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बैंगनी। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं, एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य की कोटि लगभग होती है। इस सवाल का दोस्तों सही जवाब होगा ऑप्शन बी, 1 एंगस्ट्रॉम। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, MS word है, यानी कि MS word क्या है, what is MS Word. यहाँ पर दोस्तों जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, सॉफ्टवेयर। आप सभी दोस्तों MS word का यूज़ करते होंगे, आपने किया होगा। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों बात करते हैं, इनमें से किस संघ के सभी जीव समुद्री होते हैं? तो दोस्तों इसका ऑप्शन होगा डी, इकाइनोडमेंटा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो जंतु जिसमें विशिष्ट श्वसनांग नहीं पाए जाते हैं वो कौन से जंतु होते हैं जिनमें विशिष्ट श्वसनांग नहीं पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसमें सही आंसर होगा ऑप्शन डी, हाइड्रा। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केचुए का प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, यूरिया। इसके बाद हमारे अगले क्वेश्चन की दोस्तों हम बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा जंतु जुगाली करने वाला है? इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी, गाय। इसके आगे दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, एंजाइम जो डीएनए के दो रज्जुकों के अंत को जोड़ती है। तो यहाँ पर दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन ए, लाइगेस। तो दोस्तों 30 क्वेश्चन अभी तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। इस तरह से 100 क्वेश्चन हमें दोस्तों कंप्लीट करने हैं। तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, हो सकता है आपको वीडियो थोड़ा सा बोरिंग लगने लगा हो, इसलिए दोस्तों वीडियो में दोस्तों आपको अंत तक बने रहना, जिससे कि आप सारे क्वेश्चंस को देख पाएँ और समझ पाएँ कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं हमारे 31st question की ओर। हमारा 31st question है, वास्तविक द्विसंकर दशा कौन सी है? यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, TTRR।
अब यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट टी कैपिटल है, दूसरा स्मॉल में, फिर उसके बाद आर कैपिटल है और दूसरा आर स्मॉल में है, यानी कि T capital T small, R capital R small. इसके बाद दोस्तों 32nd question की ओर बढ़ते हैं। हमारा 32nd question है, जीव विकास का मूलभूत स्रोत क्या है? इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन ए, उत्परिवर्तन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोइनोसाइट कहाँ मिलती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, एंडोडर्म। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जैम्यूल का कार्य क्या होता है या जैम्यूल क्या कार्य करता है? तो इसका ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन बी, अलैंगिक प्रजनन। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो कॉकरोच की मैल्पीघियन नलिकाओं का कार्य क्या होता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उत्सर्जन। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों बढ़ते हैं। 36 क्वेश्चन दोस्तों, गति प्रेरक प्रभावित करता है। गति प्रेरक दोस्तों किस चीज़ को प्रभावित करता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, हृदय की पेशियों का संकुचन। एक ग्लूकोज तथा एक गैलेक्टोज के अणुओं के ग्लाइकोसिडिक बंध द्वारा जुड़ने से किसका अणु बनता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन बी, लैक्टोज। दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, पैरामीशियम में संयुग्मन की क्रिया परिणाम है सक्रियता की। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन ए, माइक्रोन्यूक्लियस। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, हेपरिन कहाँ बनता है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, यकृत कोशिकाएं यानी कि लिवर सेल्स में। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं, जर्म प्लाज्म की निरंतरता का सिद्धांत दोस्तों किसने दिया है? तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों वीजमैन, ऑप्शन सी। दोस्तों बात करते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन और आरएनए का संश्लेषण किस चरण में होता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो केंचुए में किन खंडों में सीटी नहीं होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, पहला, अंतिम, 14 से 16। इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्परिवर्तन होते हैं। अब उत्परिवर्तन क्या होते हैं दोस्तों ये हमें बताना है इस क्वेश्चन में। तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन है जीन्स के अनियमित बंटवारे से, बदली हुई वातावरणीय दशाओं से, विकास की निश्चित दिशाओं से और जीन्स में रासायनिक परिवर्तन से। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, जीन्स में रासायनिक परिवर्तन से।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है, अर्धसूत्री विभाजन के दौरान पारगमन किस अवस्था में होता है? तो दोस्तों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है option C pachytene. Next question की बात करें दोस्तों तो एक व्यक्ति जिसका रक्त समूह ए है वह AB रक्त समूह वाली महिला से विवाह करता है। किस प्रकार की संतान यह प्रदर्शित करती है कि व्यक्ति होमोजाइगस नहीं है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि बी। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो गमन के लिए नाल पाद किन में होते हैं? इस क्वेश्चन का दोस्तों सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी इनकानोडमेंटा। ग्लोमेरुलर निस्यंद से क्लोराइड आयन को पुनर्अवशोषण वृक्क नलिका के द्वारा होता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी संवहन के द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर दोस्तों बात करें तो हमारा अगला क्वेश्चन है, संघ निडेरिया में किस तरह की सिमेट्री पाई जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन है ऑप्शन ए रेडियल। इसके बाद दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आरिस्टोटल लैंटर्न्स उपकरण का मुख्य कार्य करता है। दोस्तों इनमें सही जो ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन बी भोजन का चबाना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से किसके जीवन चक्र में एमिसिड लार्वा पाया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए सही ऑप्शन है ऑप्शन ए लैम्प्रे। 51st question की दोस्तों बात करें तो एक ऐसा समूह जिसकी सभी जीवों में मार्सुपियम पाया जाता है वह क्या है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी मेटाथीरिया। दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, 5 इम्यूनोग्लोबिन के द्वारा किस समूह की एंटीबॉडी का निर्माण होता है? तो ऑप्शन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है जिसमें आपका सही आंसर है ऑप्शन बी IgM का। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा कह रहा है, लाल रक्त कणिकाओं के परिपक्वन के लिए इनमें से कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए विटामिन B12। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, मेंढक की खोपड़ी है। अब मेंढक की खोपड़ी क्या है दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने है। सही ऑप्शन की बात करें दोस्तों तो सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन बी डाइकंडाइलिक। इसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, विकास के लिए उपार्जित लक्षणों के वंशागति का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी लैमार्क। श्वास प्रकाश संश्लेषण मार्ग अनुकूल ज़्यादातर पाया जाता है। तो अनुकूल कब पाया जाता है दोस्तों? तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर होगा जीरोफाइट में।
57th question की दोस्तों बात करें तो माइक्रोराइजा एक उदाहरण है। अब ये किस चीज़ का उदाहरण है दोस्तों? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा option B mutualism. Next question कहता है दोस्तों बीटी टॉक्सिन जिस जीन से कोड होता है वह कहलाता है। तो दोस्तों उस कोड को हम कहते हैं क्राई, ऑप्शन सी। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है डीएनए डबल हेलिक्स का पिच सामान्य होता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी 3.5 mm। 60th question की दोस्तों बात करें तो न्यूक्लियोसोम के कोर में प्रयुक्त हिस्टोन की संख्या क्या होती है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 8। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों कहा गया है ग्रिफिथ ने ट्रांसफॉर्मेशन प्रयोग किस जीवाणु पर किया था और वो कौन है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा option D Streptococcus pneumoniae. Coding sequence और एक्सप्रेस सीक्वेंस दोस्तों क्या होते हैं या किन्हें कहा जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर इसका सही ऑप्शन होगा एक्सॉन्स, ऑप्शन डी। दोस्तों अगले क्वेश्चन में पूछा गया है राष्ट्रीय वनस्पतिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों आप सभी इसके बारे में कहीं ना कहीं जानते होंगे। दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी लखनऊ। अगले क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है निम्नलिखित में प्रोटीन का प्रचुर स्रोत कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर चार ऑप्शन है, इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए ग्लाइसिन मैक्स यानी कि सोयाबीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है ट्रैकिया ट्रैकिड दारुतंतु और मृदुतक पाया जाता है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए जाइलम में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है सिलिकुआ प्रकार का फल सामान्यतः कुल में पाया जाता है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन है दोस्तों, इसके लिए सही ऑप्शन होगा आपका ब्रेसिकेसी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है एपोकार्पस परिस्थिति होती है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी मुक्त पिस्टल। 68 दोस्तों क्वेश्चन में पूछा गया है बीजाणु इसमें प्लेसेंटा से जुड़ता है। तो यानी कि वो क्या है जिसमें बीजाणु प्लेसेंटा से जुड़ता है? तो दोस्तों सही ऑप्शन होगा option A funicle. Next question की दोस्तों बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है फूल जो बिल्कुल नहीं खुलते हैं वो होते हैं, यानी कि उन फूलों को क्या बोलते हैं जो बिल्कुल नहीं खुलते हैं? तो दोस्तों ऐसे फूल कहलाते हैं ऑप्शन बी क्लीस्टोगैमस। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है नर युग्मक दो ध्रुवीय न्यूक्ली की संगिलता से बनता है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन सी प्राथमिक भ्रूणपोष। दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो डहलिया की जड़ें होती हैं। तो डहलिया की जड़ें दोस्तों कैसी होती हैं? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी कंदिल यानी कि ट्यूबरस। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है निम्नलिखित में से क्लैडोड कौन सा है? तो यहाँ पर चार ऑप्शन है दोस्तों, इसमें आपको बताना है क्लैडोड कौन सा है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन बी एकेशिया। 73rd में दोस्तों पूछा गया है कि साइकस रिवोल्यूटा का प्रचलित नाम क्या है?
तो यहाँ पर दोस्तों जो सही ऑप्शन होगा वो होगा सैगो पाम। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है बहुपक्षमाभी नर युग्मक पाए जाते हैं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन डी साइकस में। 75th question में दोस्तों पूछा गया है टेरिडोफाइट को कहा जाता है। तो टेरिडोफाइट को दोस्तों क्या कहते हैं? तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन सी संवहनीय क्रिप्टोगैम। 76 क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है मांस के पेरिस्टोमी दांत दिखाते हैं। तो दोस्तों क्या होते हैं वो? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए हाइड्रोकेसी। 77th question में दोस्तों पूछा गया है फ्यूनेरिया में मूलाभास उत्पन्न होते हैं। अब कहाँ पर उत्पन्न होते हैं दोस्तों? तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा ऑप्शन ए आधारी क्षेत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा है इसके जीवन चक्र में प्रोटीनीमा पाया जाता है। किसके जीवन चक्र में दोस्तों प्रोटीनीमा पाया जाता है? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी फ्यूनेरिया में। 79 क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है आयोडीन प्राप्त किया जाता है। आयोडीन दोस्तों कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए लेमिनारिया से। वहीं 18th question में दोस्तों पूछा गया है पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया है? तो चार ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन जो सही ऑप्शन है वो होगा ऑप्शन ए ए फ्लेमिंग ने। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। हमारा अगला क्वेश्चन है विषम जालिकता का आविष्कार किसने किया था? यहाँ पर चार ऑप्शन है दोस्तों, जिसमें सही ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन ए ब्लैक्सली ने। 82nd question में दोस्तों पूछा गया है जीनस पेनिसिलियम आता है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन दोस्तों आपके सामने हैं, लेकिन हम आंसर को देखते हैं। आंसर दोस्तों होगा हमारा ऑप्शन बी एस्कोमाइसिटीज से। 83rd में दोस्तों बात करें तो 83rd question में पूछा गया है भूरी शैवाल का लाक्षणिक वर्णन है। तो क्या लाक्षणिक वर्णन होता है दोस्तों जिसको आप इजीली पहचान सकते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन सी दोस्तों सही आंसर होगा, जो कि है फ्यूकोजेंथिन। 84th question की दोस्तों बात करें तो प्रोटीन की प्रचुर मात्रा वाली शैवाल होती है। तो यदि ऐसी कौन सी शैवाल होती है जिसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा पाई जाती है? तो दोस्तों इसको बोलते हैं ऑप्शन डी स्पिरुलिना। आप सभी ने इसका नाम सुन रखा होगा दोस्तों, बाज़ार में कई फॉर्म में ये आपको मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात करते हैं 85th question में पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन से पौधे प्रकाश संश्लेषण के अध्ययन में उपयोगी होते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए क्लोरेला। अगर किसी अभिक्रिया के अर्धभाग के पूर्ण होने में लगा समय अभिकारक की प्रारंभिक मात्रा पर निर्भर नहीं करता तो अभिक्रिया की कोटि होती है। तो अभिक्रिया की कोटि क्या होगी दोस्तों? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी 1। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दोस्तों उत्प्रेरक रासायनिक अभिक्रिया में परिवर्तन लाता है।
तो क्या परिवर्तन लाता है दोस्तों? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन सी संक्रियण ऊर्जा। 88th question में दोस्तों पूछा गया है स्वतः स्फूर्ति अभिक्रिया के लिए अनुकूलतम शर्तें हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें सही ऑप्शन होगा दोस्तों आपका ऑप्शन ए। 89th question में दोस्तों हम बात करें तो 89th में पूछा गया है pH 3 एवं pH 4 के समान आयतन वाले विलयनों को मिलाया जाता है, परिणामी विलयन का pH मान क्या होगा? तो यहाँ पर दोस्तों जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी 3.26। 19th question की दोस्तों बात करते हैं। 19th question में पूछा गया है KP and KC के बीच संबंध क्या होता है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, इसमें जो सही ऑप्शन होगा आपका वो होगा दोस्तों option B Kc is equal to Kp RT की पावर दोस्तों dN। अभिक्रिया N2 3H 2NH3 के लिए दोस्तों साम्य स्थिरांक K है, तो अभिक्रिया 1/2 N2 plus 3/2 N2 is equal to NH3 दोस्तों इसके लिए साम्य स्थिरांक क्या होगा? तो यहाँ पर दोस्तों जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी √K। दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन पूछ रहा है यदि किसी उदासीन विलयन के pKw का मान 50 डिग्री सेल्सियस पर 13.36 है तो विलयन का pH क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए 6.68। कैल्शियम फ्लोराइड के संतृप्त विलयन की विलेयता 2 × 10⁻⁴ मोल प्रति लीटर है, तो इसका विलेयता गुणनफल क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा 32 × 10⁻¹²। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस बफर विलयन की प्रकृति प्रबल अम्लीय है? तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए HCOOH plus HCOO। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो हमारा अगला क्वेश्चन है 95th question, सामान्य मात्रा में लवण एवं अम्ल को धारण करने वाले बफर विलयन के लिए pH क्या होगा? तो यहाँ पर जो दोस्तों सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन सी 8। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है किसी परमाणु के किसी एक ऊर्जा के स्तर में संपूर्ण इलेक्ट्रॉन की संख्या की गणना के लिए व्यंजक हैं। तो दोस्तों क्या व्यंजक होते हैं? तो इसका सही ऑप्शन होगा दोस्तों ऑप्शन डी। जटिल आयन में Ni की प्रभावी परमाणु संख्या क्या होती है? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 38। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है निम्नलिखित आयनों में से सबसे छोटा आयन कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर सबसे छोटा आयन है ऑप्शन डी Lu3+। 99 question में दोस्तों पूछा गया है निम्नलिखित में कौन से लुईस एसिड हैं? तो दोस्तों लुईस एसिड तो दोस्तों लुईस एसिड कौन से हैं इनमें? तो इसमें दोस्तों जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन में पूछा गया है 4s 4 पाई एवं 4dz की पावर 2 कक्षकों के कोणीय वितरण फलनों में स्पंदन सतहों की संख्या क्रमशः है। तो यहाँ पर क्या संख्या होगी दोस्तों? तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन ए 0, 1 तथा 2। तो दोस्तों ये था एक क्वेश्चन पेपर जो हमने आपके साथ साझा किया DDU university की ओर से, जो कि लास्ट ईयर आया था। दोस्तों इस क्वेश्चन पेपर की हेल्प लेके आप अदर पेपर के लिए भी अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन होते हैं वो कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक सेम होते हैं जो सभी एंट्रेंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप किसी पेपर को लेके तैयारी करते हैं एंट्रेंस एग्जाम की, तो आपको बेहतर हो जाता है और आसान हो जाता है एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों इस तरह की वीडियो हम लेकर आते रहते हैं हमारे चैनल पर, जहां पर हम टिप्स आपके साथ शेयर करते हैं नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम से जुड़ी। तो वीडियो में दोस्तों आप अंत तक बने रहे, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।